So hello guys, welcome back to channel. तो अभी हम खड़े हैं Hyundai Venue के SX variant के सामने। इसके टोटल चार वेरिएंट आते हैं। पहला होता है ई, दूसरा होता है S और तीसरा होता है SX और चौथा होता है जो सबसे टॉप मॉडल है वो होता है SX optional. तो अभी हमारे ओनर भी, इसके ओनर भी हमारे साथ हैं। तो भाई कितना टाइम हो गया आपको इस गाड़ी को खरीदे हुए?
पाँच महीने।
तो भाई पाँच महीने की परचेज़, पाँच महीने पहले की परचेज़ है इस गाड़ी की। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि भाई का इसके साथ कैसा एक्सपीरियंस रहा और क्या-क्या गाड़ी में फ़ीचर आते हैं, और इसका एक बाद में हम छोटा सा टेस्ट ड्राइव रिव्यू भी करेंगे कि भाई चलने में कैसी है गाड़ी, परफॉर्मेंस कैसी है। तो अभी हम इसका एक जल्दी से एक छोटा सा वॉक अराउंड कर लेते हैं गाड़ी का। तो आगे से आप जैसा देख सकते हैं कि इसके कुछ ऐसा सा लुक आता है। यहाँ पे आपको डार्क क्रोम की ग्रिल मिल जाती है जो कि ये है। और मुझे पर्सनली जो अच्छी लगती है Hyundai की वो अल्काज़ार में जो ग्रिल आती है मुझे तो वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, पर कंपनी हर गाड़ी में अलग अलग देती है। और साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको मिल जाते हैं ऊपर की साइड टर्न इंडिकेटर्स और नीचे आपको मिल जाते हैं प्रोजेक्टर हेडलैम्प जो कि ऑटोमेटिक है। और इसमें आपको यहाँ पे DRL भी मिल जाते हैं। इसके मैं लाइट ऑन करके दिखाता हूँ आपको एक बार। तो ऐसे कुछ आपको इसके DRL देखने को मिल जाते हैं। ये जो यहाँ पे लाइनें सी आ रही है ना, ये सिर्फ कैमरे में ही आ रही है, ओरिजिनल में जो ये दिखते हैं ये पूरे मतलब एक साथ जले जले हुए रहते हैं। और नीचे आपको फॉग लैम्प मिल जाते हैं जो कि प्रोजेक्टर होते हैं, ये भी हेलोजन मिलते हैं आपको। और जो ऊपर के प्रोजेक्टर हैं ये भी आपको हेलोजन मिलते हैं। और ये आपको कॉर्नरिंग लैंप लैंप मिल जाता है एक, ऊपर आपको टर्न इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, नीचे आपको फॉग लैम्प मिल जाता है जो कि ये भी पीला होता है, ये भी वाइट नहीं होता। तो फ्रंट से इसका कुछ ऐसा ही लुक आता है और इतनी ही चीज़ें इसके फ्रंट में। बाकी नीचे हम ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो इसमें आपको 195 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है जो कि सेम क्रेटा के जितना है। और आप इसके एक बार पहिए चेकआउट करिए, ये टायर काफ़ी चौड़े लगते हैं वैसे देखने में, आपको पता नहीं वीडियो में लग रहे होंगे या नहीं, पर हकीकत में अगर इन्हें देखें तो ये गाड़ी के हिसाब से बहुत ही सही दिए गए हैं। <clears throat> अभी चल रहे हैं इसकी साइड प्रोफाइल की तरफ। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है ORVM पे यहाँ पे इंडिकेटर्स दिए गए हैं, फेंडर लाइन पे इसके इंडिकेटर्स नहीं दिए गए। जो इसका नीचे वाला वेरिएंट आता है जो एस वेरिएंट होता है उसमें आपको फेंडर लाइन पे इंडिकेटर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे इंडिकेटर दिए गए हैं, बहुत अच्छी बात है। और इसके टायर रेशो की बात करें तो इसमें आपको मिल जाता है सोलह इंच का टायर, पर इसका जो ये रिम है ये यहाँ पे एलॉय नहीं मिलता, ये आपको ये बाहर से कवरिंग करी हुई है किसी चीज़ की, तो अंदर आपको रिम मिलती है पर बाहर से कवरिंग हुई पड़ी है। और टायर रेशो इसका ये है two fifteen sixty R sixteen, यहाँ पे आपको टायर रेशो देखने को मिल जाता है। और साइड प्रोफाइल आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं गाड़ी की, काफ़ी सही लगती है। और ये नया facelift आया था उसके बाद ही यहाँ पे जो है ये रिम बदले गए हैं। पहले जो है इसमें डी कट एलॉय आते थे, अब वो कंपनी ने देने बंद कर दिए हैं। तो यहाँ की बात करें तो आपको बी पिलर जो है ये ब्लैक मिल जाता है, ये ऊपर वाले वेरिएंटों में ही मिलता है। और ये जो है रूफ रेल्स, ये भी आपको एस एक्स वेरिएंट में ही मिलती है, या एस वेरिएंट में नहीं मिलती। एस वेरिएंट में मिलती है पर वो जो है इसका लुक अलग होता है, इसका लुक अलग है। और ऊपर आप चेकआउट कर सकते हैं कि सनरूफ भी दी गई है। तो ये एक बड़ा चेंज है एस में और एस एक्स एस एक्स वाले मॉडल में कि आपको सनरूफ भी मिल जाती है। तो अब चलते हैं इसके बैक की तरफ। बैक में आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे जो इसके टेल लैंप हैं ये एलईडी मिलते हैं आपको। जो इससे नीचे वाला वेरिएंट आता है उसमें आपको एलईडी नहीं मिलता, उसमें आपको हेलोजन मिलते हैं। और इसके ओनर को देख सकते हैं आप क्या कर रहे हैं यहाँ पे। <laughs> बाकी आप देखते हैं कि यहाँ पे आपको वेन्यू लिखा मिल जाता है थोड़े थोड़े गैप के बाद। और यहाँ पे आपको दो पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, एक यहाँ पे और एक वहाँ पे। ये आपको दो रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं। बाकी पीछे का लुक इसका कुछ ऐसा है। और नीचे से आप चेकआउट कर लीजिए एक बार ग्राउंड क्लियरेंस।
बाकी इसे बूट को ओपन करने के दो तरीके हैं, एक तो अगर गाड़ी अनलॉक है तो आप यहाँ से बटन दबा सकते हैं, वरना आप इसे होल्ड करके रखिए और इंडिकेटर्स ब्लिंक करते हैं और फिर इसे दबाते हैं तो ये खुल जाता है। बूट बूट स्पेस की बात करें तो यहाँ पे आपको 319 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे मुझे कहीं पे लैंप, ये रहा लैंप, ये बूट बूट लैंप भी मिल जाता है आपको, विद पार्सल ट्रे आता है ये। और यहाँ पे अच्छी खासी स्पेस है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी बूट को बंद कर देते हैं और अब चलते हैं सीधा इसकी रियर सीट की तरफ। बाकी ऊपर की साइड आपको यहाँ पे शीशे पे डिफॉगर मिल जाते हैं, पर यहाँ पे किसी भी तरह का वाइपर नहीं मिलता। इससे ऊपर वेरिएंट जो आता है जो कि एस एक्स ऑप्शनल है, उसमें आपको डिफॉगर के साथ साथ वाइपर भी मिल जाता है। और रियर सीट की तरफ चलें तो यहाँ पे आपको डोर में देखने को मिल जाते हैं, यहाँ पे पूरा मैट ब्लैक डोर में देखने को मिल जाता है। यहाँ पे मैट फिनिश दे रखी है कुछ डोर हैंडल पे। और पावर विंडो आपको मिल जाती है, जो इसका ई वेरिएंट आता है उसमें आपको आगे पावर विंडो मिलती है, पीछे आपको पावर विंडो नहीं देखने को मिलती है। बाकी सीट के अंदर बैठें तो यहाँ पे आपको डिसेंट अमाउंट का डिसेंट अमाउंट का स्पेस मिल जाता है। बाकी कैबिन का व्यू कुछ ऐसा होता है और ऊपर आप सनरूफ देख सकते हैं। तो बस अब निकलते हैं और चलते हैं इसकी सीधी ड्राइविंग सीट की तरफ। पीछे आपको देखने को मिल जाते हैं एसी विंड्स, जो कि काफ़ी अच्छी बात है कि पीछे रियर सीट पे भी एसी वेंट्स दे रखे हैं। यहाँ पे आपको कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर देखने को नहीं मिलता। और ड्राइवर डोर की बात करें तो यहाँ पे आपको ऐसा कुछ लुक मिलता है। यहाँ पे आपको सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं। ये विंडो कंट्रोल्स हैं, ये चाइल्ड लॉक है और ये भी लॉक अनलॉक करने के लिए है। और इससे आपको क्या होता है, इससे बहुत अच्छा फीचर है, इसे देखिए आप, इससे ये जो ओ आर वी एम है दोनों के दोनों जो हैं फोल्ड अनफोल्ड हो जाते हैं और ये आपके मिरर कंट्रोल्स करने के लिए मिल जाते हैं। बाकी कैबिन का व्यू कुछ ऐसा आता है और मैं बस ड्राइविंग सीट पे बैठ जाता हूँ जल्दी से। तो अंदर का व्यू आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है। मैंने सीट अपने हिसाब से एडजस्ट कर ली, मैं काफ़ी पीछे होके बैठता हूँ ऐसे। तो स्टीयरिंग आपको ऐसा कुछ मिलता है और काफ़ी अच्छा लगता है ये देखने में, प्रीमियम टाइप सा। बाकी अभी मैं इसका पहले इग्निशन ऑन कर लेता हूँ। फ्लिप की आपको इसमें देखने को मिल जाती है। तो इसका इग्निशन ऑन हो चुका है और यहाँ पे आपको कुछ ऐसा वार्निंग देखने को मिलती है। यहाँ से बात करें तो आपको स्टीयरिंग में मिल जाते हैं कंट्रोल्स, जो कि इसे कंट्रोल करने के लिए हैं। इससे आप पूरा ये ऑडियो सिस्टम कंट्रोल कर सकते हैं। इससे आप जो है ये नहीं लेके जा रहा तेरी गाड़ी भाई, नहीं लेके जा रहा। आपको ये कंट्रोल सारे इसके लिए मिल जाते हैं और ये जो कंट्रोल्स हैं आपको आप इससे ये जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है ये कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें भी आपको काफ़ी सारे जो हैं फंक्शंस देखने को मिल जाते हैं। जैसे इसकी मैं बात करूँ एवरेज कितना है, और इसमें आपको बहुत सारे सेटिंग्स मिल जाती हैं, जैसे डोर की सेटिंग, लाइटनिंग और सर्विस कितने टाइम पे होनी है। और इसमें आपको एक फ़ीचर मिलता है जिससे आप गाड़ी चलाते हुए भी मतलब आप इसको गाड़ी चलाते हुए इसका रियर व्यू कैमरा जो है उसे भी आप ऑन कर सकते हैं। बाकी नीचे की बात करें तो यहाँ पे आपको कुछ स्टोरेज स्पेस मिल जाता है, यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है, यहाँ पे दो यूएसबी पोर्ट मिल जाते हैं और इसका ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी मिल जाता है आपको देखने को। जो इसके नीचे वेरिएंट है उसमें ऑटोमेटिक जो है एसी नहीं आता, ये सारे इसके म्यूजिक के म्यूजिक के कंट्रोल्स हैं। और ऊपर की बात करें तो यहाँ पे आपको टिकट होल्डर मिल जाता है और इस साइड आपको एक मिरर देखने को मिल जाता है। इसका भी सनरूफ ओपन करें तो एक और बार दबाने से और पीछे हो जाएगी। तो काफ़ी डिसेंट अमाउंट का जो है यहाँ पे सनरूफ ओपन हो जाता है और इसे अभी बंद कर देते हैं। तो अभी डोर खुला हुआ था तो आपको इंजन नॉइज़ थोड़ी बहुत आ रही होएगी, बाकी मैं इसे एक बार बंद कर देता हूँ। सिद्धार्थ अंदर बैठ जा। तो अब इसे ड्राइव करके देखते हैं पहले।
बूट ओपन है।
तो भाई काफ़ी सही रिस्पॉन्स मिल जाता है।
बूट ओपन है।
अच्छा देखो भाई बूट ओपन है तो इसने हमें रिस्पॉन्स करके बता दिया कि पीछे का बूट ओपन है। एक बार बंद करिए। सारे इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है, जैसे कि अगर मैंने अभी गेट खोला तो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा कि गेट गाड़ी का खुला हुआ है। दूसरी साइड का भी अगर हम गेट खोलेंगे तो वहाँ पे भी शो होएगा। पीछे वाले डोर का पता चलता है क्या भाई इसमें?
सब।
अच्छा, तो भाई जैसे ड्राइव करो तो काफ़ी सही लग रही है गाड़ी ड्राइव करने में। और ये जैसे कि इसका मैं बता रहा था कि आप ड्राइव करते समय भी पीछे वाला कैमरा का व्यू देख सकते हैं। ये भाई आवाज़ किस चीज़ की कर रही है?
सीट बेल्ट
गियर डालता हूँ तो बैक गियर डालते ही यहाँ पे आपका कैमरा ऑन हो जाता है विद गाइडलाइंस। और अगर मैं हैंडल को मूव करता हूँ तो ये गाइडलाइंस जो है ये भी मूव होती हैं। तो अब जैसे ही मैंने पूरी स्टॉप कर दी और अब मैं एक काम करूँगा कि मैं अपना क्लच से रेस से जो है पैर हटा लूँगा, सिर्फ क्लच क्लच से ही जो है गाड़ी को चलाऊँगा। तो अब मैंने रेस से बिल्कुल पैर हटा रखा जैसा कि आप देख सकते हैं। तो बिल्कुल आराम से उठ गई, कोई दिक्कत हुई नहीं। दूसरा गियर मैंने डाल दिया इस टाइम, तो कोई दिक्कत मुझे ऐसी कुछ हुई नहीं। तो भाई मतलब मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि इसकी सर्विसिंग कॉस्ट जो है वो क्या आ जाती है?
लगभग जो हमारी पहली सर्विस हुई थी वो दस हज़ार पे हुई थी जब इसकी कॉस्ट आई थी परसों ही।
तो वो पहली ही सर्विस थी गाड़ी की दस हज़ार किलोमीटर पे, तो वो कंपनी ने मतलब अपने ऊपर सारा चार्ज लिया या फिर मतलब तुमने दिया?
हाँ। नहीं बस उसका लेबर चार्ज फ्री करा था हमको बाकी जो भी ऑयलिंग वगैरह हुई है वो सब उसका चार्ज लगा था। इसका कॉस्ट आ गया था पाँच से छः हज़ार के बीच में।
तो भाई पहली सर्विस की कितने किलोमीटर पे हुई थी?
हाँ, पहली सर्विस दस हज़ार।
दस हज़ार किलोमीटर पे। अच्छा, दूसरी सर्विस अभी इसकी हुई नहीं है ना?
जी।
टोटल अभी कितनी किलोमीटर चल चुकी है?
बारह हज़ार कुछ।
बारह हज़ार। और अगली सर्विस के कितने किलोमीटर पे होएगी?
बीस हज़ार।
बीस हज़ार किलोमीटर पे अगली सर्विस होएगी। तो भाई एक बार इसे अब अच्छे से चला के देखते हैं, जो कि कहते हैं ना अच्छा वाला चलाना। तो अभी तो ये पहले गियर पे है, पहले गियर पे मैं इसे कर लेता हूँ, अब मैं इसे दूसरे गियर पे कर लेता हूँ। तो अभी इसका जो आप आरपीएम देख सकते हैं एक पे है, और अब मैं इसका बिल्कुल पूरी रेस दे दूँगा।
आप देख सकते हैं इसने 80 की स्पीड से पार होते ही हमें एक वार्निंग टाइप सी दी कि हाँ इसे भैया तुम धीरे कर लो, तुम इतनी तेज़ मत चलाओ। तो अब भाई तुम एक बात बताओ, इसका जो एवरेज है वो कितना आ जाता है
हाँ, लोकल में नाइन ट्वेंटी है और हाईवे पे चौबीस।
हाईवे वाईवे पे? आपको एक बार मैं इसका बोनट भी ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ऐसा ऐसा कुछ आपको इसका इंजन देखने को मिल जाता है जो कि डीजल इंजन है और ये पीक टॉर्क प्रोड्यूस करता है 240 एनएम की। कंपनी इसका जो क्लेम माइलेज बताती है वो तेईस का बताती है, पर भाई बता रहे हैं कि ये हाईवे पे ही तेईस का माइलेज देती है, लोकल में ये कितना देती है भाई?
ट्वेंटी।
ट्वेंटी, बीस का माइलेज ये लोकल में देती है। तो भाई ऐसा कुछ गाड़ी का लुक है। और भाई आप तुम्हें ये तुम हम हमें ये बताओ कि तुमने सोनेट क्यों नहीं ली, मतलब जो इसकी कॉम्पिटिटर गाड़ी है सोनेट।
भाई सोनेट महंगी भी है इससे, मानता हूँ कि अच्छी है, अंदर से features अच्छे हैं इसके, उसके भी इसके भी, पर मुझे बढ़िया जो लगी गाड़ी venue ही लगी।
हाँ भाई लुक ही इतना मस्कुलर था इसका। और भाई एक बात और, जैसे आपने ये बुक करी होगी तो इसका वेटिंग पीरियड टाइम कुछ मिला था या तुरंत ही मिल गई थी, मतलब क्या सीन था?
हाँ, हमें एक महीने का वेटिंग टाइम पीरियड मिला था इसका।
एक महीने का तो काफ़ी सही है। अन्नी X U V seven hundred में देख लो, साल साल डेढ़ डेढ़ साल का भी मिल रहा है भाई कई लोगों को।
जी। हम अभी मसूरी गए थे, वहाँ पे इसका एवरेज एंड पावर सब कुछ बहुत बढ़िया थी।
तो काफ़ी अच्छा मतलब पावर एवरेज दे देती है।
जी भाई,
जब जैसे पहाड़ों में आपने चढ़ाई वढ़ाई होगी तो कोई दिक्कत कमी या कोई लैग महसूस हुआ था क्या?
कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं थी। इसमें लोग भी छः थे टोटल।
भाई का तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा है इस गाड़ी के साथ। तो भाई यहाँ पे देखो जैसे थोड़ा सा ऑफ रोड है तो मैं अभी इसे थोड़ी सी ऊपर चढ़ा के दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे तो इस साइड पत्थर है, मैं उस साइड से चढ़ाऊंगा इसे इस जगह से, तो ग्राउंड क्लियरेंस का ही पता चल जाएगा कि कैसा आता है रिस्पॉन्स। और अभी जैसा कि आप देख सकते हैं ये अभी चढ़ी नहीं है, हाँ अब चढ़ चुकी है। तो मतलब इतने कोई जोर लगाने नहीं पड़ रहे, बहुत ही आराम से चढ़ गई। ये आपको कैमरे में इतनी चढ़ाई दिखनी दिखनी नहीं होगी, पर यहाँ पे बहुत चढ़ाई थी पीछे, तो बिल्कुल आसानी से चढ़ गई, कोई दिक्कत नहीं हुई। मैंने ज़्यादा रेस भी नहीं दी, क्लच ये समझो एक तरीके से कि क्लच क्लच पे ही चढ़ गई। तो यहाँ पे नीचे गड्ढा है और मैं यहाँ से इसे निकालता हूँ। मैं बिल्कुल भी रेस नहीं दे रहा, अपने आप ही निकले जा रही है। तो भाई बिल्कुल सही तरीके से निकल गई। और भाई हम आ गए अब बिल्कुल वापस अपनी रोड पे। तो काफ़ी अच्छा था एक्सपीरियंस इस गाड़ी के साथ। तो बस यही था Hyundai Venue SX variant का रिव्यू, जो कि अभी facelift आया है लेटेस्ट में। तो इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। और आपको अगर इस गाड़ी की या और भी किसी गाड़ी की कोई वीडियो चाहिए हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं, मैं आपके लिए वो वीडियो भी लाऊंगा। तो इसी के साथ हम अपनी वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। आपको अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। जब तक के लिए बाय बाय।
Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.